प्रीय दोस्तों, नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे टी को द या थ कब पढ़ते हैं? इसका पहला नियम आपको समझा दिया गया था आज की इस वीडियो में हम दूसरे नियम पर चर्चा करेंगे देखे और समझते हैं देखे, टी को द या थ कब पढ़ते हैं? यदि किसी सब्द में टी के बाद ह हो यदि किसी सब्द में टी के बाद ह हो तो वहाँ पर टी का उचारण द या थ किया जाता है वह भी सब्दानुसार कहीं पर टी का उचारण द होता है और कहीं पर टी का उचारण थ भी किया जाता है आपको यह सब्दानुसार लगाना है देखते हैं यदि टी के बाद ह होगा तो वहाँ पर टी का उचारण या तो दो होगा या तो थो होगा जैसे या उधारण के लिए आपके सामने एक सब्द है इस सब्द को पकड़ते हैं या इस सब्द को देखते हैं देखी टी के बाद ह है तब यहाँ पर टी का उचारण हम थो करेंगे तब इस सब्द का संप्रों उचारण होगा देखी तब इस सब्द का संप्रों उचारण होगा ठीक उसी प्रकार इसे देखी टी के बाद अब इस सब्द को देखी यहाँ टी के बाद ह है तो यहाँ पर टी का उचारण हम दो करेंगे और इस सब्द का संप्रों उचारण हो जाएगा अब इसकी परिभासा पर चलते हैं देखी इसकी या इसका पहला नियम यह था और दोसरा नियम यह वाला है जिसमें है यदि किसी सब्द में टी के बाद ह हो तो टी को द या थ पढ़ते हैं उचारण के लिए आपको यह समझा दिया गया था और यह वाला भी समझा दिया गया था इस वीडियो में टनाई थांक यह वे नहीं